नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. आज मैं जो बात करूंगा वो जो नया Nirmala Sitharaman जी एक Economic Stimulus Package फिर से लेकर आए हैं और इस स्टिमुलस पैकेज में क्या-क्या हमको दिख रहा है। सबसे पहले हमको दिख रहा है कि घरों पर अगर कोई घर खरीदे दो करोड़ तक तो उनको इनकम टैक्स में छूट मिलेगी। जो टैक्स देते हैं एक उसका टैक्स कम हो जाएगा अगर वो ऐसे घर खरीदेंगे। और साथ में एक और चीज़ जो किया है वो है कि आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भर 3.0 जो अनाउंस हुआ है उसमें जो फैक्ट्रियां हैं जो ज़्यादा उत्पादन करेंगे उनको एक तरीके का कैश सब्सिडी मिलेगा, जिसको इंसेंटिव कहा जा रहा है। मतलब कि अगर आप सोचिए कि एक्स्ट्रा नया प्रोडक्शन 100 करोड़ का हो तो 6 करोड़ का बजट से उनको सपोर्ट मिलेगा। तो आप समझ सकते हैं कि ये काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट है। कुछ हर चीज़ों में नहीं, कुछ कुछ सेक्टर निकाले गए हैं जहाँ पे वो एक्सपोर्ट भी हो सकता है, बहुत चीज़ें जो इंपोर्ट होते हैं उसको सब्स्टिट्यूट करने के लिए ताकि हमारे देश में वो बन सके, आत्मनिर्भर हम हो सके, इसलिए बजट का सब्सिडी वहाँ पर दिया गया है। साथ में आखिर चीज़ जो आखिरी चीज़ जो आप देखेंगे वो है कि ताकि नौकरियाँ ज़्यादा हो, रोज़गार ज़्यादा हो और वो ऑर्गेनाइज सेक्टर में हो, कंपनियों को कहा गया है कि अगर वो अक्टूबर से जून के अंदर लोगों को हायर करेंगे, उनको नौकरी देंगे, तो जो प्रोविडेंट फंड का हिस्सा होता है, आप जानते हैं कि जो एम्प्लॉई है, जो जिसकी नौकरी है वो भी 12% देते हैं और जो एम्प्लॉयर है जो नौकरी पे रख रहे हैं आपको कंपनी, वो भी 12% कंट्रीब्यूट करें। ये सारा दो साल तक भारत सरकार देगी। तो आप समझ लीजिए कि ये बहुत ही एक आसान तरीका है रोजगार बढ़ाने का, क्योंकि कंपनियां थोड़ा सा कम सैलरी दे भी तो भी जो जिसको एम्प्लॉय किया है उसका टेक होम सैलरी यानी जो वो घर पे ले जाते हैं खर्चा करने के लिए वो ज़्यादा होगा, और कंपनी को भी जो कंट्रीब्यूशन देना पड़ता है 12%, उसमें भी उनको बचत होगी। तो इससे रोजगार बढ़ सकता है, कंपनी के खर्च कम होने पे भी ज़्यादा लोगों को वो रख सकते हैं। सवाल ये है कि ये जो सारे जो आ, हमारे सामने ये आप देख रहे हैं कि जो स्टिमुलस पैकेज हम देख रहे हैं, क्या इसको इंप्लीमेंट किया जा सकता है, क्या इसको लागू किया जा सकता है? मेरा कहना है कि ये नहीं हो सकता है। ये जो Economic Stimulus Package हमारे सामने है वो फेल होने वाला है, और क्यों होने वाला है इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में।
तो सवाल आपके सामने ये है कि ये Economic Stimulus है क्या? जो Economic Stimulus दिया जा रहा है उसको अगर ग्राउंड पे इंप्लीमेंट किया जाए, लागू किया जाए, तो उसका असर क्या होगा? असर यह होगा कि आप जानते हैं कि ये पैसा किसको दिया जा रहा है। अगर घरों को स्टिमुलेट किया जाए, घरों के बिक्री को बढ़ाया जा रहा है, तो कंस्ट्रक्शन सेक्टर को ये फायदा होगा। अगर कंस्ट्रक्शन पे खर्चा किया जा रहा है तो कंस्ट्रक्शन सेक्टर का फायदा है। अगर प्रोडक्शन यानी उत्पादन बढ़ाने के लिए स्टिमुलस दिया जा रहा है, सब्सिडी दिया जा रहा है, तो फैक्ट्रियों को ये फायदा है। तो ज़्यादा काम बढ़ाने के लिए कंस्ट्रक्शन में, जहाँ पे बहुत सारे लोगों को काम मिलता है, और साथ में फैक्ट्रियों में काम बढ़ाने के लिए, रोजगार बढ़ाने के लिए और उत्पादन भी बढ़ाने के लिए सरकार ये कर रही है। ये एक तरीके से बहुत ही अच्छा आप कह सकते हैं पॉलिसी डिसीजन, नीति सरकार ने लिया है, लिया है, आर्थिक नीति को बदला है साथ में। लेकिन अगर हम ग्राउंड लेवल पर जाए, अगर हम किसी भी कंस्ट्रक्शन साइट पे जाए, तो कंस्ट्रक्शन साइट आपके मेरे पीछे ये तस्वीर आप देखिए, वहां पे आप क्या देख रहे हैं? लोग किसी भी कंस्ट्रक्शन साइट पे आप चले जाइए, जहां पे भी बिल्डिंग बन रहा है या रोड बन रहा है, लोग एक दूसरे के आसपास काम करते हैं। अगर ये जो आप औरतें देख रहे हैं, उनके सर के ऊपर जो एक उन्होंने रखा हुआ है, वो क्यों? क्योंकि वो सर पे उठाते हैं। फिर ये जो सीमेंट है या रेत है, जो भी है, छोटे-छोटे पत्थर है, वो अगले जो औरत है या आदमी है उसके हाथ में देते हैं और उसमें आसपास आना पड़ता है। साथ में क्या होता है, आपने देखा होगा कि ईंट उठाकर एक दूसरे को देते हैं। आपने देखा होगा किसी भी साइट पे आप जाएंगे तो ये आपको दिखा दिखा होगा। जब वो करते हैं तो आसपास आते हैं, जो ईंट है उसमें छू रहे हैं, तो जो, जो भी आपका अगर इन्फेक्शन हो इसके थ्रू जा सकता है। ये ऐसा काम है जहां पर बहुत सारा एक्सर्शन होता है, बहुत सारा आपका जो एनर्जी है, ऊर्जा है, वो खर्च होता है और उसमें आप जानते हैं कि सांस फूलता है, साथ में वहां पर मास्क पहनना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ये हुआ कंस्ट्रक्शन साइट में। कंस्ट्रक्शन साइट में सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना बिल्कुल बिल्कुल ही नामुमकिन है। तो यही मैं कह रहा हूं कि अगर मैं इसी में अगर मैं फैक्ट्री की बात करूं तो फैक्ट्री में भी आपको वही चीज मिलेगा। क्यों? क्योंकि फैक्ट्री में भी लोग आसपास काम करते हैं, एक दूसरे को चीजें देते हैं। आ, अगर आपको दो दूरी मेंटेन करनी हो, सोशल डिस्टेंसिंग करनी हो, तो क्या होगा, आपका उत्पादन उतना नहीं होगा। और अगर उत्पादन नहीं होगा, क्योंकि उत्पादन बढ़ाने पर ही आपको इंसेंटिव मिल रहा है, आपको सब्सिडी मिल रहा है। आप अगर फैक्ट्री का उत्पादन नहीं बढ़ाएंगे तो आपको कोई फायदा नहीं होगा इस स्टिमुलेट जो स्टिमुलस दिया गया है उस पैकेज से। तो फैक्ट्री में भी ये प्रॉब्लम है, ऑफिसों में भी प्रॉब्लम है, छोटे जो दुकान है या छोटे बिजनेस है वहाँ पे तो और भी प्रॉब्लम है। आपके सामने मैं ये एक कपड़े की दुकान की तस्वीर दिखा रहा हूं और ये जो कपड़े की दुकान की तस्वीर आप देख रहे हैं, आप देखिए कि किस तरह लोग आसपास हैं। सिर्फ जो खरीद रहे हैं वो नहीं, जो लोग काम कर रहे हैं वहां पे वो भी कितने आसपास हैं। मास्क भी पहन लीजिए आप, फिर भी आप जब बात करेंगे तो। और एक और चीज़ आप देखेंगे कि दुकान हो, फैक्ट्री हो, कंस्ट्रक्शन साइट हो, वहाँ पर लोग, शोर बहुत ज़्यादा होता है, तो आपको अपनी बात कहने के लिए काफ़ी ऊंची आवाज़ में कहना पड़ता है। और हम जानते हैं कि अगर आप ऊंचा बोलेंगे तो आपके मुंह से जो ड्रॉपलेट्स निकलते हैं वो ज़्यादा दूर तक जाते हैं, वो छः फीट से भी ज़्यादा दूर तक जाते हैं। इसलिए सारे जितने भी वैज्ञानिक हैं, डॉक्टर हैं, वो कह रहे हैं कि कोविड को रोकने के लिए आपको ये कोशिश करना पड़ेगा कि आप ज़्यादा ऊंचा ना बोलें। तो आप सोच लीजिए कि अगर किसी भी ऐसे साइट पे काम हो तो लोग आसपास हैं, मास्क पहनकर भी ऊंचा बोलेंगे, दूर तक जाएगा। सोशल डिस्टेंसिंग बहुत मुश्किल है। कपड़े का तो ये दुकान है, लेकिन जहां से ये कपड़े आते हैं, जितने भी गारमेंट फैक्ट्रियां हैं या गारमेंट वर्कशॉप हैं, फैक्ट्री नहीं, वहां पे क्या होता है, एक छोटा सा दस बाय दस कमरे में बहुत सारे सात आठ दस लोग काम करते हैं। कोई सोइंग मशीन पर अगर शर्ट को सिल रहा है तो कोई कॉलर लगा रहा है, कोई बटन लगा रहा है, वो उठाकर साथ में अगले वाले को देता है, अगला वाला उसको फोल्ड करता है, वो किसी और को देता है, वो पैकेट में डालता है, लेबल डालता है। तो ये जो सारा काम होता है किसी भी गारमेंट वर्कशॉप में, आप कहीं पे भी चले जाइए, बड़े शहर या छोटे शहर में, बिल्कुल आसपास होता है। यहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना बहुत ही मुश्किल है। तो मैं इसीलिए कह रहा हूं कि ये सारा खर्चा किया जा रहा है, चाहे कंस्ट्रक्शन हो, चाहे फैक्ट्री में हो, या चाहे छोटे-छोटे जो बिजनेस होते हैं वहाँ पर भी हो, तो भी यहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना बहुत मुश्किल है। तो ये क्या हो जाता है, एक कोविड या Coronavirus का हॉटस्पॉट बन जाता है। इससे एक सुपर वेव तैयार हो सकता है। जहां पर आपने लॉकडाउन में लोगों को दूर दूर रखा था, आप अगर सब कुछ अचानक बढ़ा देंगे तो क्या होगा, लोग आसपास आ जाएंगे। क्यों? क्योंकि हम देख रहे हैं कि पूरे दुनिया भर में सेकेंड वेव फिर से आ रहा है, कहीं कहीं पे थर्ड वेव आ रहा है। हमारे देश में भी दिल्ली हो, हिमाचल हो, गुड़गांव हो, वहां पे सेकेंड वेव आ चुका है। तेजी से कोरोना फैल रहा है क्योंकि लोग काम पर वापस जा रहे हैं। बहुत जगह पे जो ऑफिस हैं वो बंद हो रहे हैं, फिर से बंद हो रहे हैं, फैक्ट्रियां फिर से बंद हो रही है। क्यों? क्योंकि इन्फेक्शन फिर से फैल रहा है। ऐसे में सरकार कर क्या सकती है? मोदी सरकार को सब कह रहे हैं, मैंने भी कहा था कि आप Economic Stimulus दीजिए, Economic Stimulus दीजिए, लेकिन हमने किसी ने ये नहीं सोचा था कि Economic Stimulus देकर जब इकोनॉमी को खोला जाएगा तो उसका होगा क्या, क्या उससे कोरोना फिर से फैलेगा। किसी ने नहीं सोचा था, क्योंकि लोगों ने सोचा था ठीक है छः सात आठ महीने में कोरोना गायब हो जाएगा। सितंबर में लगा था कि कोरोना खत्म होने वाला है हमारे देश में, लेकिन फिर से अक्टूबर के बीच से वापस आने लगा है। तो क्या कर सकती है मोदी सरकार? मोदी सरकार को लोक कल्याण, लोक कल्याण जिसको वेलफेयर कहा जाता है, उस पर फोकस करना पड़ेगा। पूरा अपना जो बजट है वो वहां पर करना पड़ेगा। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप खर्चा मत कीजिए, मैं कह रहा हूं कि Economic Stimulus जो हम कहते हैं, जो कि अर्थव्यवस्था में स्टिमुलस ना देकर वेलफेयर, लोक कल्याण में स्टिमुलस देना पड़ेगा।
मोदी सरकार को। और ये क्या क्या है, तीन बड़े चीजें मैं एक एक करके आपको बताता हूं। सबसे पहले, सबसे बड़ा जो है नंबर वन, वो है खाद्य, लोगों तक खाना पहुंचाना। क्योंकि अगर ऐसे कोविड बढ़ता रहेगा तो आपको एक सिस्टम करना पड़ेगा ताकि लोगों तक चीज़ें पहुंचाई जाए, जैसे अन्न हो, दाल हो, सब्जियां हो, जैसे गेहूं हो, कहीं पे फल हो, दूध हो, जो लोग मांस मछली खाते हैं उन तक वो पहुंचाना, अंडे पहुंचाना, ये सब करना पड़ेगा आपको। और इसके लिए खर्चा है, सिर्फ खर्चा नहीं, ये पहुंचाने के लिए भी आपको एक पूरा सेटअप करना पड़ेगा, कोल्ड चेन बिठाना पड़ेगा, बहुत कुछ करना पड़ेगा, खरीदना पड़ेगा। पोल्ट्री फार्म हो, सब्जी का फार्म से हो या किसान से हो, कहीं से भी हो, दूध आपको प्रोक्योर करना पड़ेगा और इसको बांटना पड़ेगा। साथ में जैसे अगर आप देखें कि हमारे देश में इतने सारे ढाबे, रेस्टोरेंट वगैरह हैं जो ठीक से चल नहीं रहे इस वक्त, तो सरकार क्या कर सकती है, बड़े-बड़े जो ऐप है जो ये सारे खाना आप तक पहुंचाती है डिलीवरी, उनके साथ एक जोड़कर एक टाई अप करके जो लोग, जिन लोगों के घर में किचन चलाना मुश्किल है, जैसे बुज़ुर्ग लोग हैं जो उनके, उनको किचन चलाना मुश्किल होता है उनके लिए, तो वहाँ तक खाना पहुँचाना, स्टूडेंट है जो अकेले रहते हैं जिनके पास किचन नहीं, उन तक खाना पहुँचाना, क्योंकि ऐसे बहुत सारे देशों में किया गया है, हमारे देश में भी किया जा सकता है। आप कहेंगे गांव में कैसे हो सकता है ये? ये गांव में हो सकता है अगर एनजीओ जो खाना डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, बहुत सारे एनजीओ हैं जो गरीबों तक खाना पहुंचाते हैं, उनके साथ टाई अप करके गांव तक खाना पहुंचाने का या खाद्य पहुंचाने का, अन्न पहुंचाने का, सब्जी पहुंचाने का काम किया जाए। खैर ये सब वहीं से आता है, तो गांव में पहुंचाना उतना मुश्किल नहीं है अगर आप एनजीओ के टाइप टाई अप करें और उसको बांटने में, डिस्ट्रीब्यूट करने में थोड़ा सा मेहनत करें, सेंट्रलाइज करें और थोड़ा सा एफर्ट डालें। साथ में नंबर टू क्या चीज़ है? नंबर टू है एक और चीज़ जिसपे हमारे देश में कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, और वो है हेल्थ, यानी आपका जो स्वास्थ्य है उसका हमारे देश में कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। तो आपको किस पे खर्चा करना पड़ेगा? हर साल कहा जाता है कि 6% हमारे देश की जीडीपी हेल्थ पे खर्च होनी चाहिए, लेकिन बजट में उतना पैसा होता नहीं है, क्योंकि 6% कितना है, 12 लाख करोड़ के आसपास। लेकिन अगर हेल्थ पे इस वक्त 6-7 लाख करोड़ भी खर्च किया जाए, चाहे वो बजट के सपोर्ट से हो, चाहे वो लोन के तरह हो, कुछ भी हो, आ, इसमें भी एक बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप करना पड़ेगा। अस्पताल बनाने पड़ेंगे गांव में, क्लिनिक खोलना पड़ेगा, और जैसे बहुत सारे स्टार्टअप है, हेल्थ स्टार्टअप है, उनके साथ आपको टाई अप करना पड़ेगा। हमारे देश में गांव-गांव में जो लोकल डॉक्टर, जो डॉक्टर नहीं होते, लाइसेंस उनका नहीं होता है, वो फिर भी थोड़ा बहुत आपको हेल्प करते हैं, गांव के लोगों को हेल्प करते हैं। उनके बिना गांव नहीं चल सकता, गांव में हेल्थ सिस्टम नहीं चल सकता। उनको थोड़ा बहुत ट्रेनिंग देकर, किसी ऐप के थ्रू, किसी स्टार्टअप के थ्रू उनको ऑर्गेनाइज करके आप हेल्थ को बढ़ावा दे सकते हैं। याद रखिए, एक चीज़ आप समझिए कि अब अगर Coronavirus का वैक्सीन भी लोगों तक पहुंचाना होगा तो पूरा एक ढांचा, हमको एस्टैब्लिश करना पड़ेगा, पूरा एक ढांचा लगाना पड़ेगा। क्योंकि फाइजर का जो आप देखिए कि अभी वैक्सीन आ रहा है उसको माइनस एट्टी डिग्री टेम्परेचर पे रखना पड़ता है। आपके जो घर में फ्रीजर है वो माइनस बीस तक जाता है। तो आप सोचिए कि वो वैक्सीन अगर भारत में लाना पड़ेगा तो कितना इंफ्रास्ट्रक्चर बिठाना पड़ेगा हेल्थ का। तो हेल्थ पे पाँच छः लाख करोड़ सरकार को खर्च करना चाहिए। और आखिरी जो तीसरा सबसे बड़ा चीज़ होता है जब हम वेलफेयर या लोक कल्याण की बात करते हैं तो वो है एजुकेशन। एजुकेशन और पढ़ाई लिखाई में स्कूल खोलना एक बात है, टीचरों को पैसा देना। आप देखिए कि हर स्टेट में टीचर पढ़े हुए हैं जिनको पैसे नहीं मिल रहे हैं, उनका सैलरी नहीं मिल रहा है, उनको वेतन नहीं मिल रहा है, पार्ट टाइम टीचर रखे जा रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट पे टीचर रखे जा रहे हैं। इस पर भी खर्चा करना ज़रूरी है। ये पैसा भी खर्च करके टीचरों पे, एजुकेशन पर, फिर आप बहुत सारे लोगों तक एजुकेशन पहुंचा सकते हैं, बच्चों तक। और हाँ, इस वक्त एजुकेशन स्कूल में नहीं हो सकता, क्या होगा, ऑनलाइन को बढ़ावा देना पड़ेगा। अब देखिए डिजिटल भारत की हम बात करते हैं तो सरकार को इस वक्त गांव-गांव में, छोटे शहरों में गरीब लोगों तक कोई ना कोई डिवाइस, चाहे वो टैबलेट हो, स्मार्टफोन हो, कंप्यूटर हो, लैपटॉप हो, ये पहुंचाना पड़ेगा। और इसमें आ, सरकार को एक बड़ा कॉन्ट्रैक्ट किसी भी कंपनी को देना है कि आप भारत में बनाइए आकर ये लैपटॉप वगैरह जितना बना सकते हैं, फ़ोन बनाइए और हम बल्क में खरीदेंगे और लोगों तक पहुंचाएंगे, बांटेंगे। तो इससे भी, और ब्रॉडबैंड को भी सेटअप करना पड़ेगा। तो इससे भी आप देखिए कि एक तरीके से ये एजुकेशन का इंफ्रास्ट्रक्चर बैठेगा। सवाल ये है कि Economic Stimulus का मतलब होता है कि सरकार इकोनॉमी पे सीधा खर्च कर रही है, वही खर्चा, उतना ही पैसा अगर 10, 12, 15 लाख रुपए सरकार खर्च करने को तैयार हो, मतलब 7-8% हमारे देश की जो जीडीपी है उसके तो उतना खर्च करने को तैयार हो, तो इन तीन लोक कल्याण वाले चीज जो है food for all, health for all और एजुकेशन फॉर ऑल पर खर्च कर सकती है अगले एक साल तक। इस वक्त इकोनॉमी को भूलना ज़रूरी है और भारत को एक अच्छा खासा वेलफेयर स्टेट यानी कि लोक कल्याण वाला राज्य बना सकती है मोदी सरकार। तो आज का इकोनॉमी का हिसाब किताब यही तक।